दोस्तों, जब आप mbbs की काउंसलिंग में जाएंगे, NEET की काउंसलिंग में जाएंगे, तो आपको एक ऑप्शन नहीं, बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे जहां से आप mbbs कर सकते हैं। Depend upon your score, depend upon your rank, आपको वो ऑप्शंस चूज़ करने होंगे। अगर आप ये सोचते हैं कि आपका NEET ख़राब गया है या आपने NEET में कम स्कोर किया है, आपने मेयरली पासिंग मार्क्स किए हैं, डेढ़ सौ या दो सौ मार्क्स किए हैं, फिर भी mbbs करना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, आप फिर भी mbbs करना कर सकते हैं। बशर्ते ये कि यहाँ पे एक फैक्टर रहेगा, वो मनी फैक्टर है। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है तो nobody is going to stop you for doing MBBS this year. तो कोई भी आपको रोक नहीं सकता है अनटिल अनलेस कि आप पास हो। पास हैं तो आप mbbs कर सकते हैं, फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है तो। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस, जितने भी पॉसिबल ऑप्शंस हैं, मैं आपको बताऊंगा। और क्या आ, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो फॉरेन से mbbs करना चाहते हैं, उनके लिए भी ऑप्शंस बताऊंगा कि कैसे कर सकते हैं और क्या सावधानियां आपको रखनी पड़ेंगी अगर आप फॉरेन से mbbs करना चाहते हैं तो, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ये सारा मैंने एक वीडियो में डिस्क्राइब किया हुआ है, पूरा डिटेल में देखिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। आप में से जो कैंडिडेट्स बहुत Low Score कर रहे हैं फिर भी mbbs करना है, चाहत रखते हैं, अब नहीं ड्रॉप करना है, उनके लिए भी ये वीडियो आसानी से आप देखिए। और बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं, बहुत सारे ऐसे टॉप इंस्टीट्यूट हैं जो आपको Low Score पे मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे मैक्सिमम कैंडिडेट्स को ये वीडियो मिल सके। और जो अभी परेशान है कि यार कम स्कोर आएगा, कैसे करेंगे mbbs, वो भी कर सकेंगे mbbs। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बात कर लेते हैं दोस्तों, जब आप काउंसलिंग के लिए अपीयर होंगे तो आपको mbbs के ऑप्शंस बहुत सारे मिलेंगे कि कहाँ से करें, ये इसके लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो मैं आपको सारे ऑप्शंस यहाँ पे बताऊंगा, जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपको क्या करना है। और सबसे बड़ी बात है स्कोर रेंज। स्कोर रेंज क्या होगा इसमें, हमारा स्कोर रेंज होगा आपका 145 से लेके 700 तक, मतलब ये रेंज होगा आपका। इस रेंज में आपको कॉलेजेस मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि ऑप्शंस कौन-कौन से होंगे। देखिए वन बाय वन। पहला आपका ऑप्शंस होगा कि आप एम्स से करें, ठीक। सेकंड ऑप्शन होगा जिपमर से, ठीक है। थर्ड ऑप्शन होगा आपका कि आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी से कर लें। फोर्थ ऑप्शन होगा कि आप एफएमसी से कर लें। फिफ्थ ऑप्शन होगा आप esic card holder हैं तो esic कर लें। सिक्स्थ ऑप्शन होगा कि आप अगर डीम्ड यूनिवर्सिटी करना चाहते हैं, डीम्ड कॉलेज से, क्योंकि अगर आप जीएमसी से नहीं कर पाएंगे इसके अलावा आप स्टेट जीएमसी से कर सकते हैं, फिर जीएमसी से भी कर सकते हैं। मीन्स बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, एआईक्यू में जीएमसी के थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा आपको प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस का एक ऑप्शन और होगा कि आप प्राइवेट से भी mbbs कर सकते हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से। ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि यहाँ पे सबका रेंज चेंज हो जाएगा। मीन्स जैसे अब एम्स से आपको करना है तो इसका रेंज आपका चेंज हो जाएगा। मीन्स 610 से 615 के बीच में आपको मार्क्स लाने पड़ सकते हैं, या इससे भी कम। ये तो मैं राउंड टू तक बताता हूँ, स्टे वैकेंसी राउंड तक और कम हो सकता है। इधर जिपमर का है तो नॉर्मल इसका अगर देखा जाए तो 640 से 645 मिनिमम आपको लाने पड़ते हैं। मीन्स यहाँ पे ये रेंज चेंज हो जाएगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में भी टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है, एमएमसी है, बीएचयू है, एएमयू है। इसके अलावा दिल्ली के टॉप मेडिकल कॉलेजेस हैं जिसमें मैंने एमएमसी बताया, ये दिल्ली के टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है। ये सारे ऑप्शंस आते हैं। एफएमसी अपना अलग ही यहाँ पे स्क्रीनिंग प्रोसेस कराता है, इसके स्क्रीनिंग राउंड होते हैं। मीन्स यहाँ पे कम से कम 600 प्लस तो मार्क्स आपको लाने ही पड़ेंगे इसमें, क्योंकि बॉयज़ और गर्ल्स की अलग अलग यहाँ पे मेरिट होती है। तो पहले तो आपको मेरिट में आना पड़ेगा, फिर एफएमसी अपना सेल्फ राउंड करवाता है कैंपस पे। ई एस I Cs में अगर आप ई एस I Cs का कार्ड होल्डर हैं तो इसका भी कट ऑफ 500 प्लस या 500 से नीचे भी चला जाता है, डिपेंड करता है कि आपके पास कार्ड होल्डर हैं। डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है, इसमें भी बहुत अच्छी अच्छी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे के एम सी मणिपाल हो गया, मैंगलोर कैंपस हो गया, ये सारे कैंपस है। इसके बाद भारत भारतीय विद्यापीठ हो गई, और इसी तरह से Kalinga institute of medical science है, किम्स भुवनेश्वर, ये बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो कि आपको मीन्स डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे आपको ये मान के चलिए कि पासिंग स्कोर पे भी आपको सीटें यहाँ पे 145, 150 या 200 की रेंज में आपको 200 स्कोर पे आपको सीटें मिल जाती हैं। अब घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये आसानी से आपको मिल जाता है। जीएमसी आप ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जीएमसी से करना चाहते हैं तो 605 से 610 के बीच में आपको इसको रखना पड़ेगा। स्टेट जीएमसी डिपेंड करता है किस स्टेट से, डिपेंड अपॉन स्टेट, किस स्टेट से आप करना चाहते हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से आप करना चाहते हैं, अपने जो प्राइवेट से करना चाहते हैं वो या तो वो टॉप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से अगर करना चाहते हैं तो टॉप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस आपको कर्नाटका में मिल जाएंगे। कर्नाटका के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, इनका अलग से फॉर्म होता है, आपको फिल करना पड़ेगा। और यहाँ का स्कोर रेंज भी काफ़ी ज़्यादा होता है। लास्ट ईयर ये मान के चलिए कि अच्छे कॉलेजेस जो फिल हुए थे कर्नाटका के, वो 680 प्लस स्कोर पे फिल हुए थे, जो कि अदर स्टेट के कॉलेजेस, क्योंकि सारे स्टेट के कॉलेजेस मीन्स सारे स्टेट के स्टूडेंट मीन्स यहाँ पे एलिजिबल होते हैं कुछ सीटों के लिए, तो हर स्टेट के स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं और इसलिए इसका कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा होता है और इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, खासकर बेंगलोर के कॉलेजेस की। बेंगलोर के कॉलेजेस में जैसे आपका सेंट जोन्स हो गया, ये नंबर वन का कॉलेज है, सेंट जोन्स हो गया। इसके अलावा एम एस रमैया हो गया, एम एस रमैया, वैदेही इंस्टीट्यूट हो गया, वैदेही बहुत ही बढ़िया इंस्टीट्यूट है। मीन्स बेंगलोर में कम से कम आठ से दस कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे और ये सारी कॉलेजेस की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे कहने का सीधा सीधा मतलब मेरा ये है दोस्तों कि अगर आप ये mbbs चाहते हैं कि हमें mbbs करना ही करना है और स्कोर आपका कम है, Low Score है, मीन्स आपका अगर Low Score है और आप ये सोचें कि नहीं हमें mbbs करना है, अब ड्रॉप नहीं करना है या हमें गवर्नमेंट कॉलेजेस नहीं लेने हैं, तो आपके पास ऑप्शंस क्या बचते हैं? या तो आप डीम्ड यूनिवर्सिटी से कर लें या तो आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से कर लें। ठीक है, दो ऑप्शंस आपके पास बचते हैं, या तो ड्रॉप कर लें, आप ड्रॉप अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो इन दोनों में डीम्ड और प्राइवेट में आपको फाइनेंशियली स्ट्रांग होना पड़ेगा, फाइनेंशियल कंडीशन आपको अच्छी होनी चाहिए, फाइनेंशियली स्ट्रांग होना चाहिए। मीन्स आपका बजट पंद्रह से बीस lakh per month means per year होना चाहिए। मतलब ये मान के चलिए, डिपेंड अपॉन किस प्राइवेट कॉलेजेस में कौन सी सीट ले रहे हैं या डीम्ड यूनिवर्सिटी में कौन सी सीट ले रहे हैं। डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की वैसे भी सीटें बहुत ज़्यादा होती हैं, मीन्स फ़ीस ज़्यादा होती है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में भी कुछ गवर्नमेंट कोटा की सीटें होती हैं, गवर्नमेंट कोटा की सीटें, जिसमें कि आपका जो फ़ीस होता है वो फ़ी काफ़ी कम हो जाता है, खासकर उसी स्टेट के कैंडिडेट्स को मिलती है। सपोज़ करिए जैसे कर्नाटका में ही है गवर्नमेंट कोटा की सीटें होती हैं, लेकिन वो उस स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए होती हैं, मीन्स जिस स्टेट के कैंडिडेट्स होते हैं। इसी तरह से पंजाब में है, पंजाब में गवर्नमेंट कोटा की सीटें होती हैं, गवर्नमेंट कोटा की सीटें होती हैं, लेकिन ये सारी सीटें उस स्टेट के कैंडिडेट्स की होती है। अगर आप बाहर से होंगे तो आपको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये सारी आ, इसी तरह से एमपी में बहुत सारी स्कीम चलती हैं जिसमें कि आपको ट्यूशन फ़ीस वेव हो जाती है, मेधा मेधावी योजना चलती है, ट्यूशन फ़ीस आपकी वहाँ पे माफ़ हो जाती है। तो ये सारी बहुत सारी स्कीम्स हैं। अगर आप प्राइवेट से करना चाहते हैं या डीम्ड मेडिकल कॉलेज से करना चाहते हैं तो आपको देखना पड़ेगा बेस्ट ऑप्शंस आपके लिए कौन-कौन से हैं। फ़ीस भी आपको देखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप फ़ीस को अफोर्ड कर सकते हैं तभी आप प्राइवेट से mbbs या डीम्ड से mbbs कर सकते हैं।
प्राइवेट और डीम्ड से mbbs आप तभी कर सकते हैं। बाकी जो मैंने ये एम्स बताया, जिपमर बताया, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ बताया, एफएमसी बताया, इसके अलावा स्टेट जीएमसी बताया और एआईक्यू के जीएमसी को बताया, ये सारे जो इंस्टीट्यूट हैं जो आपको दिख रहे हैं, ये सब टॉप जीएमसीज़ हैं, टॉप जीएमसी या फिर टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। और इनको अगर आपको लेना है तो आपको बहुत अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, मीन्स 600 प्लस का टारगेट तो आपको रखना ही पड़ेगा। कई सारे स्टेट में 600 प्लस पे स्टेट जीएमसी की सीटें मिलती हैं, कहीं कहीं फाइव फिफ्टी के रेंज में भी मिल जाती हैं। तो डिपेंड करता है स्टेट जीएमसी किस स्टेट की बात हो रही है। तो ये आपको देखना पड़ेगा दोस्तों कि आप कहाँ से करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। Low Score पे करना है तो मैंने बता ही दिया कि Low Score पे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, प्राइवेट मिलेगा और डीम्ड मिलेगा। लो पे आपको प्राइवेट मिलेगा या डीम्ड मिलेगा। अब ये आप देखेंगे कि आपके लिए बेस्ट कौन सा ऑप्शन है, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है तो आपको सीट तो मिल ही जाएगी Low Score पे। Low Score पे सीटें मिल जाएंगी। हाई स्कोर की सीटें मैंने बता दी हैं कौन कौन सी हैं। मतलब अगर आप प्लान बना रहे हैं कि आपको mbbs करना ही है तो आप अब आ, पैसे का इंतज़ाम करिए, पैसे का इंतज़ाम करिए। आप देखिए कि आपके पास पैसे हैं क्या mbbs करवाने के लिए, या लोन का इंतज़ाम हो सकता है। अगर हो सकता है और लगता है कि इस साल mbbs करना ही है तो आप करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मिनिमम अगर आप पास भी हो जाएंगे तो आपको सीटें मिल जाएंगी। ये तो रही बात इंडिया की। अगर आप फॉरेन से भी करना चाहते हैं, फॉरेन से भी करना चाहते हैं MBBS from foreign countries like Russia, Russia से आप करना चाहते हैं, चाइना, बहुत सारी कंट्रीज़ है, आप गल्फ़ में भी जा सकते हैं, इसके अलावा यूएस से कर सकते हैं। मीन्स बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको मिल जाएंगे, आप यहाँ पे भी जा सकते हैं। मेनली पासिंग आपको मार्क्स लाने होंगे इसमें, क्योंकि अब यहाँ पे नया रूल है कि अगर आप पास नहीं होते हैं NEET में तो यहाँ पे नहीं जा पाएंगे। नया रूल बनाया गया है कि पासिंग होना चाहिए मिनिमम। तो ये भी आपके पास ऑप्शन होगा कि फ़ॉरेन से आप mbbs कर सकते हैं। फ़ॉरेन से mbbs करने के लिए आपको अच्छी कंसल्टेंसी को देखना होगा। और दूसरा ये है कि आपको गवर्नमेंट की वेबसाइट पे, गवर्नमेंट की वेबसाइट पे आपको जाके जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़, उनका डेटा चेक करना पड़ेगा। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि ये जो कंसल्टेंसीज़ हैं ये आपको बेवकूफ़ बना देती हैं, बताती हैं कि फ़ीस ये है, बहुत कम फ़ीस है, आपको mbbs करवा देंगे। उसके बाद जब आप जाते हैं तो ना तो वहाँ पे आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिलती है, ना ही टीचिंग फैसिलिटी।
तो मतलब सब सब वहाँ पे गड़बड़ होता है हिसाब। तो एक बार खुद से जाने से पहले एक बार खुद वेरीफाई करिए। अगर आप फॉरेन से mbbs करना चाहते हैं तो खुद एक बार वेरीफाई करिएगा कि क्या कैसे क्या हो सकता है। मीन्स एक बार अपनी सोर्सेज से देखिएगा कि क्या जो बंदा आपको बता रहा है, इन्फॉर्मेशन दे रहा है, क्या वो सही दे रहा है, तभी आप फॉरेन से mbbs करने की कोशिश करिएगा। I hope कि यहाँ पे मैंने सब कुछ कवर कर लिया है, फिर भी कोई डाउट तो ज़रूर बताइएगा। That's all.